सभी को मेरा नमस्कार। दोस्तों, जय माता रानी की। आपके माता पिता, गुरुदेव, भगवान, इष्ट सभी को मेरा कोटि कोटि प्रणाम। तो दोस्तों, आज हम आपके लिए इस वीडियो में बैकुंठ चौदस की बहुत ही पौराणिक कथा लेकर आए हैं। दोस्तों, सबसे पहले बैकुंठ चौदस का क्या मतलब होता है, इस दिन पूजा पाठ करने से क्या फल मिलता है, उसके बारे में आज मैं आपको बताती हूँ। दोस्तों, अगर आपने कार्तिक का स्नान महीने भर नहीं किया है तो दोस्तों आप बैकुंठ चौदस के दिन स्नान, व्रत, पूजा पाठ करेंगे तो आपको पूरे कार्तिक महीने का फल मिल जाएगा। तो दोस्तों, आपको कार्तिक महीना किसी कारणवश नहीं नहाए हो तो आप बैकुंठ चौदस का व्रत करिए, स्नान करिए, जिससे आपको इसका फल मिल जाएगा। और दोस्तों, इस दिन आपको बोल्डी की और राई दामोदर की पूजा करनी है। बोल्डी के तेल को चोपड़े और साड़ी के पल्लू से बोल्डी के पास झाड़ू निकाले और कहें, झाड़ा झूंडा पाप निवाड़ा। इसके बाद आप बैकुंठ चौदस की कहानी सुनिए। तो दोस्तों, अब मैं आपको इसकी कहानी सुनाती हूँ। एक समय की बात है, एक गांव में एक बुढ़िया माई रहती थी। उसके एक गाय की बछड़ी थी जिसका नाम था ऊर्णी कपूर्णी। कार्तिक के महीने में बुढ़िया माई पुष्कर नहाने जाने लगी तो उसने अपनी पड़ोसन से कहा, मेरी बछड़ी ऊर्णी कपूर्णी को चारा डाल देना और पानी का कुंडा भरकर उसके पास रख देना। पड़ोसन ने कहा, ठीक है, मैं इसे चारा भी डाल दूंगी और पानी का कुंडा भरकर भी रख दूंगी। आप पुष्कर जाकर कार्तिक स्नान कर लो और ऊर्णी कपूर्णी को मैं संभाल लूँगी। वह रोज उसको चारा डालती, वह पानी का कुंडा भरकर पानी पिलाती थी। एक दिन पड़ोसन ने पानी से कुंडा तो भरकर रख दिया, लेकिन चारा डालना भूल गई। भूख से व्याकुल होकर ऊर्णी कपूर्णी पानी के कुंडे में गिर पड़ी। उस दिन बैकुंठ चौदस थी। ऊर्णी कपूर्णी को चारा न मिलने से उपवास व पानी के कुंडे में गिरने से स्नान दोनों हो गया। उसी कुंडे में उसकी मृत्यु हो गई। ऊर्णी कपूर्णी बैकुंठ चली गई। बुढ़िया माई कार्तिक स्नान के बाद पुष्कर से लौटी और पड़ोसन से पूछा कि मेरी ऊर्णी कपूर्णी कहाँ है? पड़ोसन ने कहा, वो तो बैकुंठ चौदस के दिन पानी के कुंडे में गिरकर मर गई। बुढ़िया माई ने कहा, उसको तो बैकुंठ चौदस का स्नान हो गया। उस बैकुंठ चौदस के स्नान के पुण्य से तो ऊर्णी कपूर्णी को अगले जन्म में राजा की पुत्री बन जाने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। इसलिए बैकुंठ चौदस का स्नान अवश्य करना चाहिए। कार्तिक का पूरा महीना स्नान न भी करे तो दोस्तों बैकुंठ चौदस को स्नान, ध्यान, व्रत अवश्य करना चाहिए। ऊर्णी कपूर्णी को जो गति मिली वैसे सबको मिले, सबकी मनोकामनाएं पूरी हुई। तो दोस्तों आपको बैकुंठ चौदस के दिन स्नान पूजा पाठ आप अवश्य करें ताकि आपको कार्तिक स्नान के महीने का पुण्य प्राप्त हो सके और आपको राय दामोदर भगवान की सारे आशीर्वाद मिल सके, जिससे आपको जो परेशानी आ रही हो वो तुरंत हट जाए और आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी हो। तो बोलो राय दामोदर भगवान की जय हो। तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये वीडियो, आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए और दोस्तों इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि वो भी इस वीडियो का लाभ उठा सके। धन्यवाद।